गोड़ा में जिले के पोड़ेया हाट में अग लगी की घटना घटी है जुसमें की तीन घट जोल कर खाक हो गए आग जनी इस में लाखों का नुकसान हुआ है बताया चारा है कि गैस सिलेंडर विस्पोर्ट से आग लगी है गटना पोड़या हाट थानशेतर के मادुरी गाओं में जहा टोला की है घंटो के मश्रकत के बाद आग पर काबू पायाया है वहीं गोड़ा में खाना बनाने के दौरान सिलेंडर में हुए वस्पोट से आग लग गई तीनों घरों को जला कर आगने खाक कर दिया जिसमें लाकों का नुपसान हुआ है घटना पॉड़ाया हाट थाने शेतर के माधरी गाउं के जाट टोला की है बताया चारा है कि खाना बनाने के दौरान सिलिंडर में वस्पोट हुआ और आग लग गई आग इतनी तेजी से फैली कि आसपास के तीन घरों को अपनी चपेट में ले लिया अस्थाने लोगों ने आग बुचाने की कोशिश की और बाद में दमकल की दो गाड़ियां घटना इस तरफ पर पहुँची वो इकडी मशकत के बाद आग पर काबू पाया गया लेकिन तब तक सारा ही सामान जो था वो जल कर खाक हो चुका था सब सामान नस्ट हो चुके थे घटना में दिवाकर ज़ा पपुजा और हीरा लाल ज़ा के घर पूरी तरी के से नस्ट हो गए हैं दिवाकर जा के घर में रखी हुई बाइक भी पूरी तरी से जल गई इधर घटना के बाद पीरित परिवार सड़क पर आ गए है उन्हें रहने खाने की समस्या हो गई है उमीद की जा रही है कि प्रिक्षासन की ओर से उन्हें कोई मदद और राहत मिले जोसे कि उनकी परिशानी थोड़ी कम हो सके